Hey there, press the bell icon and never miss a video on cyber security and technology. यहाँ पर पाइथन में एरेस का एस सच कोई concept नहीं है, लेकिन हम एरेस यूज़ करते हैं, तो स्ट्रिंग को भी आप एक एरेस बोल सकते हो, इसमें क्या होता है कि आपको कोई particular स्ट्रिंग के थुरू इटरेट करना है, बलब स्ट्रिंग की वैल्यूस के थुरू इटरेट क करना है, तो क्या होता है कि जब हम स्ट्रिंग क्रियेट करते हैं, तो स्ट्रिंग का मतलब होता है, एक ordered sequence of characters, अब orders है मतलब यह है कि मैंने कोई string बनाई है hello, तो H के बाद E आएगा, E के बाद L ही आएगा, L के बाद L ही आएगा, अब एक order होता है यहाँ पर एक particular specific order होता है तो अगर मुझे H, H अगर access करना है, मुझे E access करना है, मुझे को एक particular data access करनी है, एक string के अंदर, तो मुझे indexing करनी पड़ेगी, अब H में माल लीजे मैं दे देता हूँ 0 index, तो 0 अगर मैं value देता हूँ, तो उसके corresponding string में जो character होगा, वो H, और 1 के corresponding character होगा, वो E होगा, 2 के corresponding L होगा, तो ऐसे करके सारे characters से मैं access कर सकता हूँ, तो index का मतलब क्या होता है, जैसे normal मतलब होता है index का, कि हमने कोई key प्रोवाइट कर दिया है, कि मुझे इस value से इस value को access में कर सकता हूँ, जैसे कि माल लीजे एक dictionary का index होता है, तो A से start होने वाले जितने भी characters हैं, वो कौन स मालू मैं एक standard index मेंने, मलब कोई भी language का लोगों ने बना के रखा हुआ है, कि index 0 से start होता है, अब programming में कोई भी चीज access करना चाहते हो, तो indexing हमेशा 0 से ही start होती है, तो पहला character, मलब पहली चीज जो string में होगी, वो 0 से start होगी, अगर आपकी string start हो रही है hello से, मलब h से, तो अगर आपको index के through character की value access करनी है, तो आप वो भी कर सकते हो, अगर आपको character के through index की value बता करनी है, तो आप वो भी कर सकते हो, तो ये एक अच्छा चीज है, अब index पर यहाँ पर आप देख रहे हो, कि 0 index पर है, 1 index पर E है, तो ऐसे करके एक करके increment करता जाओगे, तो एक एक आ देता हूं string में तो उसका भी एक particular index होगा वो ignore नहीं होता है वो भी एक value होती है वो भी एक character होता है string में तो एक होता है यहाँ पर python में एक अच्छा मलब एक unique concept यह है कि आप दो तरीके से indexing कर सकते हो सबसे पहले जो index होता है वो normal वाला forward indexing जो 0 से start होता है पहला character 0 फिर जितन reverse indexing का जो मतलब है वो यह है कि वो minus 1 से start होता है अब index तो हमने 0 से दे दिया है शूरू से दिया है अब minus 1 last से क्यों दे रहे हैं तो इसका काम इसलिए पढ़ा था कि जब हमें कोई हमें एक string ली है हमने अब उस string की हम मेरे पास length नहीं है मुझे उस string की value नहीं पता कोई arbitrary string आ करेगी तो उसके लिए मैं reverse indexing यूज करूंगा तो last index का particular value दे दिया गया है यहाँ पर minus 1 तो minus 1 अगर आप access करना चाहते हो तो उसकी value आगी last character of the string तो इसी तरीके से हम last characters को fetch करते हैं फिर ऐसे करके minus 1 करके हम लोग फिर पीछी जाते जाएंगी जाते जाते जाएंगी फिर जो first character है वो तो zero ही रहेगा तो आप reverse indexing भी कर सकते हो forward indexing भी कर सकते हो आपके need पर depend करेगा तो इस तरीके से indexing होती है यह basic सा मैंने introduction दे दिया है अब इसको practical करके दिखेंगे हम पायचा में कि यह काम किसे करता है तो आइए देखते हैं पायचा में चलते हैं तो यहाँ प तो standard जैसे हम arrays में access करते थे जो indexing का syntax था हम वही उसकरेंगे आपर square brackets और square brackets के अंदर हम index की value देंगे तो index की value मुझे कुछ specific करनी है जैसे मैं अगर पहले character को print करना चाहता हूं तो मैं आपर zero दूँगा तो a of zero में मुझे print होना चाहिए h तो देखते हैं तो यहाँ पर h print ह हो चुका है तो इस तो परिके से हम indexing करते हैं और अगर हम last character को print करना चाहते है तो minus 1 में अगर हमारे पास मिलता है d तो s सही है, तो d मुझे म unl गया last character जब कि मुझे length of string पता नहीं थी तब ही मुझे लास करेक्टर मिल चुका है तो इस तरीके से हम इंडेक्सिंग करते हैं और यहां पर आप कुछ भी दे सकते हैं जैसे कि मैं यहां पर देता हूँ ए ओफ थ्री तो यह ध्यान रखेगा कि इंडेक्सिंग जीरो से स्टार्ट होती है हमारे पास नॉर्मल जो आदत होती लिए कि 1 से हम गिनना चलो करते हैं लेकि प्रोग्रामिंग में आपको 0 से गिनना चीक्ना पड़ेगा तो यहां पर 3 अगर में लिखता हूँ तो फोर्थ करेक्टर प्रेंट होगा फोर्थ वेल्यू प्रेंट होगी तो यहां पर एल जो है वो फोर्थ पोजिशन पे आप यहाद रखेगा यहाँ पर दो दो L है यह थार्ड वाला L है और यह फोर्थ वाला L है तो इस तरीके से हम इंडेक्सिंग कर सकते हैं यह तो सिंपल सा कॉंसेप्ट था इंडेक्सिंग बहुत इजी है जैसे कि आपने अगर एरेस पड़ाया तो आपको बिल्कुल भी इसमें दो नहीं होने माली है तो स्ट्रिंग एरेसं इंडेक्सिंग आए हो आपको समझ में आ गया होगए कैसे एटरेाट करते हैं स्ट्रिंग के द thriving के थूर और आगा और आगे चार के हम पाइटन में लूप्स पढेंगे लूप्स का पड़ेंगे, तो आपको लूप्स में मैं बता हूँगा कि 스트rinks को कैसे इटरेट करते हैं strinks के थूु सारे सारे इंडेक्षेस को कैसे हम लोग आक्सेस कर सकते हैं और उसके बादac diope फॉर्मेटिंग करना सीखेंगे strinks की जब हम functions करेंगे. next video के लिए देखते रहिए सीखते रहिए और गुडबाई